हेलो दोस्तों, मैं हूं इंताफ और आप देख रहे हैं Informational Classes। आज हम लोग इस video में बात करने वाले हैं बिहार राज्य में जो 2019 में कौन-कौन सी बहाली होनी है और कब होने वाली है। सबसे बड़ा ये प्रॉब्लम है कि इसकी बहाली जो होगी प्रक्रिया कौन-कौन है। देखिए तो तीन चीज़ों की बहाली होनी है, एक राजस्व विभाग का और एक जो हाई स्कूल में गेस्ट टीचर का बहाली होने वाला है वो होने वाला है, और एक होने वाला है टोला सेवक का। तो ये तीनों बहाली होने वाली है 2019 में, लेकिन इसका डेट कंफर्म नहीं हुआ है कि इसकी बहाली जो है कब होगी, किस डेट में होगी, किस मंथ में होगी, इसका कोई भी कंफर्मेशन डेट नहीं आया है अभी तक। लेकिन मैं जहाँ तक मुझे जानकारी है मैं बतला दूं कि इसमें अगर दो बहाली की चांसेस ज़्यादा तक लग रही है, यानी गेस्ट टीचर वाला जो हाई स्कूल का है उसकी बहाली हो सकता है, या जो राजस्व विभाग है। तो देखिए राजस्व विभाग का जो भी बहाली होने वाला है उसमें समय लगता है, ये नहीं कि एक, एक महीने के अंदर हो सकती है पूरी प्रक्रिया उसकी बहाली हो सकती है, इसमें समय लगेगा। तो ये तो समय के अनुसार देखा जाए तो ये जनवरी का मंथ चल रहा है, तो अब तो नहीं हो सकता है लोकसभा के चुनाव के पहले राजस्व विभाग। तो लग तो बारी आती है आपकी गेस्ट टीचर, जो हाई स्कूल में गेस्ट टीचर यानी साइंस और इंग्लिश के लिए जो भी पढ़ाने वाले हैं गेस्ट टीचर, तो वो उसका बहाली हो सकता है। लेकिन अगर फरवरी के फर्स्ट वीक में उसका भी बहाली की जो प्रक्रिया है अगर शुरू नहीं होता है तो उसकी भी बहाली नहीं हो पाएगी, क्योंकि उसके बाद मार्च से आपका इलेक्शन का डेट आ जाएगा और इलेक्शन शुरू होने हो जाएंगे। तो इलेक्शन के तो पहले अब तो कुछ संभव नहीं हो सकता है। एक संभव है जो गेस्ट टीचर का हो सकता है, अगर नहीं हुआ गेस्ट टीचर का फरवरी में उसका भी मतलब बहाली, तो वो भी नहीं होने वाला है। उसके बाद जो भी होगा बहाली, ये तीनों का बहाली, और तीनों बहाली होंगे, ऐसा नहीं है 2019 में होंगे या तो दिसंबर तक हो या उससे पहले हो। लेकिन अगर लोकसभा चुनाव से पहले कोई तीनों में से एक बहाली नहीं होता है तो ऐसे समय के अनुसार देखा जाए तो ये तीनों में से एक गेस्ट टीचर की बहाली बनती है जो हो सकता है, यानी एक महीने के अंदर में अगर, अगर वो लोग कराना चाहे तो करा सकते हैं। ऐसे तो टोला सेवक की भी नहीं हो सकती है और नहीं राजस्व विभाग का। तो ये तीनों बहाली होंगे 2019 में, लेकिन हो सकता है अगर इसके पहले अगर लोकसभा के चुनाव के पहले अगर करना चाहें तो गेस्ट टीचर का बहाली हो सकता है, अन्यथा ये तीनों बहाली आपके लोकसभा चुनाव के बाद होंगे और 2019 में ही ये तीनों कंप्लीट हो जाएंगे। अगर आप भी इंतज़ार कर रहे हैं तो बने रहिए मेरे साथ, मैं आपको मतलब पल पल की खबर देते रहूँगा। जब भी इसके डेट निकलेंगे तो मैं आपको ज़रूर बतलाऊंगा कब से बहाली करना है, कहाँ पे करना है, कैसे करना है, ऑफलाइन करना है, ऑनलाइन, सारी जानकारी मैं इस चैनल के माध्यम से आपको दूंगा। अग-, अगर ये video पसंद आई हो तो आप इस video को लाइक करें। अगर चैनल पर नए आए हैं तो ऐसी जानकारी चाहिए तो इस channel को subscribe करें। आपका video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।